हेलो दोस्तों, आई होप आप सभी एकदम वीआईपी होंगे, आप सभी की पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो आज से सीबीएसई बोर्ड क्लास 10 का साइंस स्टार्ट कर दिया जा रहा है। क्लास 10 साइंस में पहले केमिस्ट्री के पार्ट में पहला चैप्टर क्या है आपका, chemical reaction & equations. तो हम इसी को स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें पहला ही हेडिंग हो जाएगा chemical reaction. Chemical reaction समझने से पहले हम समझ लेते हैं रिएक्टेंट क्या होता है और प्रोडक्ट क्या होता है और एक होता है कैटलिस्ट। इन तीनों को पहले हम समझ लें। देखिए कहीं भी chemical reaction अगर हो रहा है तो वहां पर आपको इस तरह से एरो देखने को मिल जाएगा। इस एरो के पीछे जो रहता है यानी इसके बैक साइड में जो भी रहेगा वो आपका क्या कहलाता है, रिएक्टेंट। तो ये तो कहला दिया रिएक्टेंट। अब जैसे ही अभिक्रिया होती है और इधर एक न्यू सबस्टेंस फॉर्म होता है उसी को कहते हैं प्रोडक्ट। याद रखिएगा एरो के बैक साइड में जो रहेगा वो रिएक्टेंट और इसी के फ्रंट साइड में जो रहेगा वो प्रोडक्ट। अगर एरो पर ही कोई पाया जाए तो वो कहलाता है कैटलिस्ट। क्या कहलाएगा, कैटलिस्ट। अब देखिए आपको सबका पीडीएफ लिखे लिखान मिल जाएगा, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए या फिर अगर आप टेलीग्राम नहीं चलाते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके इस चैप्टर का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। इसी तरह से हर चैप्टर का पीडीएफ दे दिया जाएगा। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा आप लोग, देखिए रिएक्टेंट यानी those substance which take part in chemical reaction called reactant, और those substance which formed after chemical reaction called product. Catalyst क्या होता है, तो कैटलिस्ट chemical reaction में पार्टिसिपेट नहीं करता, but it can change the rate of reaction, या तो डिक्रीज कर देगा और या तो इंक्रीज कर देगा। देखिए अब chemical reaction को समझते हैं। यहाँ पर आपका कोई है सबस्टेंस, अब ये सबस्टेंस एक न्यू सबस्टेंस फॉर्म कर ले, यहाँ पर क्या होगा, न्यू सबस्टेंस। अब यहाँ ध्यान रखिएगा ये जो न्यू सबस्टेंस बना है इसकी प्रॉपर्टीज इससे डिफरेंट होगी। ये आपका क्या कहलाएगा, रिएक्टेंट, और वही ये क्या कहलाएगा, तो ये आपका है प्रोडक्ट। यानी डेफिनेशन आपका क्या हो जाएगा chemical reaction का, देखिए the process in which one substance form new substance with new properties, या आप कह लीजिए कि न्यू सबस्टेंस फॉर्म, देखिए the process in which new substance form with new property is called chemical reaction. एक बात याद रखिएगा, अगर कहीं भी chemical reaction हो रहा है तो वहां आपको केमिकल चेंजेस देखने को मिलेगा।
क्या मिलेगा? केमिकल चेंजेज। देखिए ये जो परिवर्तन यानी चेंजेज होते हैं ये टू टाइप के होते हैं, एक केमिकल और नेक्स्ट फिजिकल। अगर आप ये नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर वहाँ से देख लीजिए। अब ध्यान दीजिएगा, केमिकल चेंजेज वही होगा जहाँ chemical reaction होगा। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख लीजिए, ये जो डाइजेशन होता है ये आपका क्या है? Chemical reaction. रेस्पिरेशन ये आपका क्या है? तो ये भी है chemical reaction. इसके अलावा रस्टिंग ऑफ आयरन ये भी आपका क्या है? Chemical reaction. और तो burning of magnesium, burning of magnesium ribbon. देखिए ये जो यमजी होता है यानी मैग्नीशियम, ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करके यानी ऑक्सीजन से क्रिया करके ये क्या बना लेता है? मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो बैलेंस करने के लिए ये देखिए, ठीक। तो ये सब आपके क्या हैं? एग्जाम्पल ऑफ chemical reaction. एक और प्रोसेस होता है कि फर्मेंटेशन क्या होता है, तो फर्मेंटेशन भी आपका क्या कहलाएगा? Chemical reaction. मान लीजिए फर्म, हाँ चलिए ठीक। तो क्या हो गया example? Digestion, respiration, rusting of iron, burning of magnesium ribbon, fermentation. इसके अलावा मिल्क कन्वर्ट हो जाए, कन्वर्ट इनटू कर्ड। तो ये सब एग्जाम्पल हैं किसके? Chemical reaction के। हाइड्रोजन और प्लस में ऑक्सीजन, ये दोनों मिलकर वाटर फॉर्मेशन कर लें एच टू ओ बैलेंसी के लिए। ये देखिए, तो ये आपका क्या था? Chemical reaction. नेक्स्ट हेडिंग लिख लीजिए, characteristics ऑफ chemical reaction, या कह लीजिए कि chemical reaction के दौरान यानी ड्यूरिंग chemical reaction क्या-क्या चेंजेस होते हैं वो। इसमें हम पहला देखते हैं चेंज इन कलर। देखिए जो रिएक्टेंट का कलर रहेगा, प्रोडक्ट फॉर्मेशन होते ही प्रोडक्ट का कलर चेंज हो जाएगा। जैसे में देखिए हम ले लिए के एम एन ओ फोर, क्या ले लिए? के M N O four. Name क्या है इसका? पोटेशियम परमैंगनेट। अब इसी में, इसी में हम मिला दिए सिट्रिक एसिड, क्या मिला दिए? Citric acid. अब इसका जो सल्यूशन मिलेगा, ध्यान से देखिएगा, ये तो आपका होता है पर्पल कलर का, कैसा होगा? Purple colour. लेकिन ये जो मिलेगा ये आपका कलर चेंज रहे, ये कलरलेस रहेगा। क्या रहेगा? कलरलेस। या तो आप देख लीजिए K two C R two O seven, इसका नाम है पोटेशियम डाइक्रोमेट। अगर हम इसी में मिला दें एस ओ टू, तो इसका जो सल्यूशन मिलेगा, देखिए ये तो रहेगा ऑरेंज कलर का, लेकिन ये जो सोल्यूशन प्राप्त हुआ ये मिलेगा ग्रीन कलर का, ठीक। या तो कह लीजिए जैसे आप लोग कपड़े में तो नील देते ही होंगे, तो आप पानी लिए हैं वो कलरलेस है, लेकिन जैसे नील मिलाते हैं तो वो ब्लू ब्लू हो जाता है, यानी कलर चेंज। तो क्या हो रहा है वहाँ पर? Chemical reaction. ये प्रॉपर्टीज हैं chemical reaction की, जहाँ chemical reaction होगा इनमें से कोई ना कोई एक आपको पाया जाएगा। नेक्स्ट हम दूसरा देखते हैं चेंज इन स्टेट्स। देखिए यहाँ पर प्रोडक्ट का स्टेट और रिएक्टेंट का स्टेट अलग-अलग रहेगा। एग्जाम्पल के तौर पर देखिए एच टू ये क्या है? गैस है, और प्लस में ओ टू ये भी क्या है? गैस है। हाइड्रोजन ऑक्सीजन से रिएक्ट करके वाटर फॉर्मेशन करता है, तो ये किस स्टेट में रहता है? लिक्विड, ठीक। या तो जो मोम हो गया, मोम तो सॉलिड स्टेट में रहता है, उसी का हम कंबसन रिएक्शन करा दें तो वो लिक्विड में पहुंच जाता है, तो यानी स्टेट चेंज हो जा रहा है। पहला क्या है? Change in colour. नेक्स्ट क्या है? Change in state. और नेक्स्ट देख लेते हैं, यानी थर्ड क्या है? तो थर्ड है चेंज इन टेम्परेचर। देखिए इसका एग्जाम्पल क्या है, तो आप याद रखिएगा सी ए ओ, ये क्या है? तो ये है क्विक लाइम। अगर इसको हम वाटर में मिला दें तो जैसे इसको हम वाटर में मिलाते हैं तो ये फॉर्म कर लेता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का। देखिए ये जैसे हम वाटर में मिलाएंगे तो बबल्स निकलने लगते हैं, और वो बबल्स किसके रहते हैं? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो यानी टेम्परेचर क्या हो जा रहा है? इंक्रीज हो जा रहा है। तो ये थर्ड पॉइंट था। फोर्थ हम देख लेते हैं इवोल्यूशन ऑफ गैस। देखिए it means अगर कोई रिएक्शन कंप्लीट हो जा रही है और ये सब उसमें प्रॉपर्टी नहीं पाई जा रही तो हो सकता हो ये पाया जाए। इवोल्यूशन ऑफ गैस मतलब प्रोडक्ट के साइड में गैस निकलेगी, गैस एक्सक्रीट होगी यानी उत्सर्जित होगी। एग्जाम्पल के तौर पर ये देखिए जिंक है, इसकी क्रिया करा दें सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, तो जैसे ही जिंक सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्ट करता है तो जिंक आएगा हाइड्रोजन के पास और हाइड्रोजन कहेगा कि हाइड्रोजन तुम यहाँ क्या कर रहे हो, भाग जाओ भाग जाओ भाग जाओ। हाइड्रोजन कहेगा ओके जहाँ पना I am going. तो ये इधर आएगा, ये बना लिया जिंक सल्फेट और प्लस में एच टू, ये है आपका गैस और ये बाहर निकल जाएगी। तो इस तरह गैस का फॉर्मेशन हुआ। ये आपका चौथी प्रॉपर्टी है। चलिए नेक्स्ट यानी पांचवी और अंतिम प्रॉपर्टीज क्या है, फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन हो जाएगा जहां chemical reaction होगा। एग्जाम्पल के तौर पे हम देख लेते हैं B A C L two, ये है बेरियम क्लोराइड। जैसे ही इसको रिएक्ट करवाते हैं सोडियम सल्फेट के साथ, तो ये सोडियम कहता है हम यहाँ नहीं रहेंगे, हम इधर चले जा रहे हैं। तो ये बी ए कहता है अच्छा तुम हमारे घर आ गए हो, हम तुम्हारे घर चले जाते हैं, तो ये इधर आ जाएगा। अब फॉर्मेशन क्या हो जाएगा, B A S O four का, और यही है पी पी टी, क्या है प्रेसिपिटेट, और प्लस में टू एन ए सी एल, तो ये बन गया प्रेसिपिटेट। यानी देखिए क्या कहा गया था, फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। ये जो है ये वाटर में इनसॉल्युबल होता है। तो ये डिस्कस किया गया आपका characteristics of chemical reaction. Total कितने थे, फाइव। तो देखिए टोटल कितने characteristics, पांच ठो। पहला change in colour, next change in state, next change in temperature, next evolution of gas, next formation of precipitate. तो आज हमने क्या डिस्कस किया, chemical reaction, reactant, product, catalyst, characteristics of chemical reaction. चलिए देखिए आप लोगों को कुछ होम टास्क दे दिया जा रहा है, ये करके कमेंट में बताइएगा। पहले से चौथे क्वेश्चन में आपको बताना है कि ये सब केमिकल चेंजेस है कि नहीं, यानी chemical reaction इन सब में हो रहा है या नहीं। क्वेश्चन नंबर फाइव में ए बी सी दिया गया है, इसमें आप लोग बताइएगा कौन रिएक्टेंट है और कौन प्रोडक्ट है, और साथ में नंबर ऑफ रिएक्टेंट कितने हैं, नंबर ऑफ प्रोडक्ट कितने हैं। देखिए अगर आपको चैप्टर का पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, और अगर आप टेलीग्राम चलाना नहीं जानते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके आप अपने हर एक चैप्टर का पीडीएफ मंगा सकते हैं। तो I hope ये सब आपको अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।